Find the sum negative fifteen plus negative forty six plus negative twenty nine. तो इसे समझने के लिए चलिए इन सभी नंबर्स को हम लोग विजुअलाइज करने की कोशिश करते हैं। और बात विजुअलाइजेशन की हो रही है तो हमारी नंबर लाइन तो यहाँ पर आनी ही चाहिए। तो ये आ गई मेरी नंबर लाइन और इस नंबर लाइन पर हम नेगेटिव फिफ्टीन को रिप्रेजेंट करने की चलिए कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर अगर मेरा ज़ीरो है तो नेगेटिव फिफ्टीन कहाँ होगा? ये ज़ीरो के लेफ्ट हैंड साइड में होना चाहिए कहीं पे। तो मान लेते हैं कि ये वाला मार्क ये दिखाता है नेगेटिव फिफ्टीन को। तो अब यहाँ पर इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर मैं नेगेटिव फिफ्टीन की एब्सोल्यूट वैल्यू ले लेती हूँ, मतलब ये कि अगर मैं ज़ीरो से फिफ्टीन के डिस्टेंस चलूं लेफ्ट हैंड साइड में, अगर मैं ज़ीरो से फिफ्टीन के डिस्टेंस लेफ्ट हैंड साइड में चलती हूँ तो मैं नेगेटिव फिफ्टीन पे पहुंच जाती हूँ। मतलब ये हुआ कि ये जो हमारी डिस्टेंस है ये हमें नेगेटिव फिफ्टीन की एब्सोल्यूट वैल्यू दे रही है। हमें इतनी डिस्टेंस चलनी होगी लेफ्ट हैंड साइड में नेगेटिव फिफ्टीन पे पहुंचने के लिए। तो इसी तरीके से चलिए हम नेगेटिव फोर्टी सिक्स और नेगेटिव ट्वेंटी नाइन को भी विजुअलाइज कर लेते हैं। इसके लिए मैं फिर से यहाँ पर अपनी नंबर लाइन बनाऊंगी। ये आ गई मेरी नंबर लाइन और यहाँ पर कहीं पे है इस पे ज़ीरो। तो नेगेटिव फोर्टी सिक्स ज़ीरो के लेफ्ट हैंड साइड में होगा। तो मान लेते हैं कि ये वाला जो मार्क है, मैं अंदाज़ा लगा रही हूँ कि ये वाला मार्क दिखाता है मुझे नेगेटिव फोर्टी सिक्स को। तो अगर हम नेगेटिव फोर्टी सिक्स की एब्सोल्यूट वैल्यू की बात करें तो हम कह सकते हैं कि अगर मैं ज़ीरो से अगर मैं ज़ीरो से फोर्टी सिक्स की डिस्टेंस चलती हूँ लेफ्ट हैंड साइड में, अगर मैं फोर्टी सिक्स की डिस्टेंस चलूं लेफ्ट हैंड साइड में, ये जो एरो है लेफ्ट में ये मुझे यही दिखा रहा है कि मैं लेफ्ट में चल रही हूँ, तो मैं पहुंच जाती हूँ नेगेटिव फोर्टी सिक्स पे। ये जो नेगेटिव साइन है ये इंडिकेट करता है कि हम लेफ्ट हैंड डायरेक्शन में चल रहे हैं। और इसी तरीके से हम अगर नेगेटिव ट्वेंटी नाइन की बात करें तो हम यहाँ पर नेगेटिव ट्वेंटी नाइन को भी नंबर लाइन पर दिखा देते हैं पहले। यहाँ पर है ज़ीरो और नेगेटिव ट्वेंटी नाइन कहीं लेफ्ट हैंड साइड में मान लेते हैं यहाँ पर है, यहाँ पर है मेरा नेगेटिव ट्वेंटी नाइन। तो अगर हम ज़ीरो से चलना शुरू करते हैं और हम ट्वेंटी नाइन आगे बढ़ जाते हैं लेफ्ट हैंड साइड में, तो हम पहुंच जाते हैं नेगेटिव ट्वेंटी नाइन पे। तो ये जो डिस्टेंस हमने कवर की है ट्वेंटी नाइन की, ये हमें नेगेटिव ट्वेंटी नाइन की एब्सोल्यूट वैल्यू देता है और ये लेफ्ट हैंड में चलना बताता है कि हम यहाँ पर नेगेटिव ट्वेंटी नाइन की बात कर रहे हैं।
तो हमने इन सभी नंबर्स को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर लिया है और हम समझ चुके हैं कि इनकी एब्सोल्यूट वैल्यूज़ का क्या मतलब होता है। तो चलिए इन्हें जोड़ने की बात करते हैं। एक तरीका जो हम यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं वो ये है कि हम इन सभी एरोज को जोड़ दें, यानी कि अगर मैं इस एरो के एंड में इस वाले पॉइंट पे इस एरो की स्टार्टिंग वाली पॉइंट को रख दूं और इसे 46 यूनिट्स लंबा कर दूं और इसके बाद मैं इस वाले एरो के एंड पॉइंट पे इस एरो का स्टार्टिंग पॉइंट रख के इसे 29 यूनिट्स लंबा कर दूं, तो जो मुझे टोटल लेंथ मिलेगी लेफ्ट वाले डायरेक्शन में वो मुझे इनका सम दे देगी। और अगर आपको समझ नहीं आया जो कुछ भी मैंने अभी बोला तो परेशान होने वाली बात नहीं है, हम यहाँ इसे नंबर लाइन की मदद से समझते हैं। मैं भी शायद अगर इस वीडियो को दोबारा देखूंगी तो आ, शायद मैं भी ना समझ पाऊँ कि मैंने अभी क्या कहा। तो यहाँ पर हम अपनी नंबर लाइन बना लेते हैं। ये आ गया ज़ीरो हमारा। तो अगर हम ज़ीरो से चलना शुरू करें और हम लेफ्ट वाली डायरेक्शन में 15 यूनिट्स बढ़ें आगे तो हम पहुंच जाएंगे नेगेटिव 15 पे। यहाँ हम पहुंच गए नेगेटिव 15 पे। और अब मैं क्या करूंगी, मैं इस नेगेटिव 15 से शुरुआत करूंगी और मैं 46 यूनिट्स और आगे जाऊंगी अपनी इस नंबर लाइन पे। तो अगर मैं 46 यूनिट्स और आगे बढ़ जाती हूँ अपनी इस नंबर लाइन पर नेगेटिव 15 से शुरू करके, तो मैं कहाँ पहुँचूंगी? इसके लिए हमें थोड़ी सी Math करनी पड़ेगी, लेकिन हमें ये पता है कि हमारी ये जो नीली वाली एरो है इसकी जो डिस्टेंस है, इसने जो डिस्टेंस कवर की है वो 46 यूनिट्स की कवर की है, और हमारी ये जो पिंक वाली एरो थी इसने कुल 15 यूनिट्स की डिस्टेंस कवर की है। तो आपको शायद समझ आ रहा होगा कि ये जो टोटल एरो है ये दरअसल हमें नेगेटिव 15 और नेगेटिव 46 का सम दे रही है, यानी कि ये बराबर है नेगेटिव 15 प्लस नेगेटिव 46 के, क्योंकि पहले हम नेगेटिव 15 यूनिट्स यहाँ पर कवर कर रहे हैं और इसके बाद हम लेफ्ट हैंड डायरेक्शन में 46 यूनिट्स मूव कर रहे हैं, यानी कि नेगेटिव 15 में हम नेगेटिव 46 को जोड़ रहे हैं। और इसी तरीके से अगर मैं अपने इस एरो से शुरू करूं अब और इसके आगे मैं 29 यूनिट्स, अगर मैं 29 यूनिट्स लेफ्ट में और बढ़ जाती हूँ तो मैं जहां कहीं भी पहुंचूंगी वो मुझे negative 15 plus negative 46 plus negative 29 का सम दे देगा। तो चलिए इसे निकालते हैं। इसके लिए हमें थोड़ी Math लगानी होगी। यहाँ पे हमें जोड़ना होगा इस टोटल डिस्टेंस को, यानी कि हमें 15 प्लस 46 प्लस 29 करना होगा इस टोटल डिस्टेंस को निकालने के लिए।
तो यहाँ पर हमें कितना मिलेगा? Five plus six eleven, eleven plus nine होता है ट्वेंटी के बराबर। तो यहाँ पर आया ज़ीरो और टू हम कैरी कर देंगे। Two plus one three, three four seven, seven two nine, तो ये बराबर है नाइन्टी के। इसका मतलब हुआ कि ज़ीरो से शुरू करके यहाँ तक की जो टोटल डिस्टेंस हमने कवर करी है ये बराबर है 90 के। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि ये डिस्टेंस हम राइट हैंड साइड में नहीं कवर कर रहे हैं, इसे हम ज़ीरो के लेफ्ट हैंड साइड में कवर कर रहे हैं। इसका मतलब है कि हम यहाँ पर नेगेटिव 90 पर पहुंचेंगे, ना कि पॉजिटिव 90 पे, क्योंकि यहाँ पर हम ज़ीरो से लेफ्ट हैंड साइड में चल रहे हैं। तो यहाँ से इसका जो सम हमें मिल जाता है ये बराबर होता है नेगेटिव 90 के। और आप कह सकते हैं कि यहाँ पर इन तीनों के साइंस सेम थे, इस वजह से हमने इनकी एब्सोल्यूट वैल्यूज को ऐड कर लिया। यहाँ पर हमने इन सभी की एब्सोल्यूट वैल्यूज को ऐड किया और क्योंकि इन सभी के साइंस नेगेटिव थे इसलिए हमने इसे नेगेटिव लगा दिया इसके आगे में। तो यहाँ पर इसे मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, इसे मैं कह सकती हूँ कि हमें दरअसल नेगेटिव 15 की एब्सोल्यूट वैल्यू को, नेगेटिव 46 की एब्सोल्यूट वैल्यू को और नेगेटिव 29 की, माफ़ कीजिएगा मुझे, नेगेटिव 29 की एब्सोल्यूट वैल्यूज को जोड़ना है और फिर इसके आगे एक नेगेटिव साइन लगा देना है, क्योंकि हमारा ये सम दरअसल में नेगेटिव है। और ये जो लिखने का तरीका है हमारा, ये देखने में थोड़ा बड़ा सा दिखाई दे सकता है, ऐसा लग सकता है कि ये थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन इसका बस इतना ही मतलब होता है कि इसकी डिस्टेंस कितनी है ज़ीरो से। जैसे कि यहाँ पर नेगेटिव 15 की एब्सोल्यूट वैल्यू का मतलब है कि यहाँ पर इसकी डिस्टेंस है 15 के बराबर। इसी तरीके से ये जो हमारा नीला वाला एरो है, ये फोर्टी सिक्स का जो डिस्टेंस है ये नेगेटिव वैल्यू ऑफ 46 की एब्सोल्यूट वैल्यू को दिखाता है। और इसी तरीके से नेगेटिव 29 की एब्सोल्यूट वैल्यू का मतलब है कि इसकी डिस्टेंस कुल 29 है, जो कि हमने यहाँ पर अपने इस पर्पल एरो से दिखाया हुआ है। तो दरअसल में ये 15 प्लस 46 प्लस 29 के ही बराबर है और इसके आगे हमने नेगेटिव साइन लगा दिया है क्योंकि इनकी डायरेक्शन लेफ्ट में है, तो ये बराबर हो जाता है नेगेटिव 90 के।